आपको ख़वर बता दें, अनलॉक एक पर केंद्री सरकार की दूसरी गाइडलाइन जारी, दूसरी गाइडलाइन के अनुसार आठ जून से रेस्टोराओं धार्मिक स्थल मॉल होटेल्स खुल सकेंगे, रेस्टोराओं में आधी सीटे खाली रहेंगी, डिस्पोजल जमाल नहीं किया जाएगा, रेस्टोराओं के अन्ट्रिक गेट पर हैंड सेनिटाइज करने की ववस्था वहाँ पर, रेस्टोराओं को थर्मल स्क्रीनिंग की भी ववस्था करनी होगी, धर्मस्थलों पर मूर्तियों और ग्रंतों को शधालूं नहीं चूँ सकेंगे, श 24 से 30 डिगरी पर रखना होगा, जो तापमान है, जो टेंपरेचर है, वो 24 से 30 डिगरी पर रखना होगा, मॉल में ऐलिवेटर में लोगों की संख्या सीमित होगी, फूट कोट में आधी से जादा सीटों पर लोगों को नहीं बैठाया जाएगा, मॉल में हर जगहा सोशल ड इस्तिंसिंग रखनी होगी और होटेल में डिजिटल पेइमिंट ही होगा कॉन्टेक्लेस चेक इन और चेक आउट की विवस्था करनी होगी गैस्ट के लिए रूम सर्विस तो रहेगी लेकिन बाचीत रूम में लगे फोन से करनी होगी यह तमाम जो गाइड लाइन्स हैं वो खेंडर के ओर से जारी की गई है आठ जून से धार्मिक्स हल खुल सकेंगे मॉल रेस्टॉण खुल सकेंगे लेकिन तमाम तरह की एहतियात वहाँ पर बरतनी होगी ताकि संक्रमन फैलने का जो खत्रा है वो कहीं न रहे फूट कोट में आधी से जादा सीटों पर लोगों को नहीं बैठाया जाएगा खाली रहेगी मॉल में हर जगह सोशल डिस्टेंसिंग के पालना करनी होगी साथ ही एसी का जो टेंपरेचर है वो 24 से 30 डिगरी के बीच रखना होगा एलिवेटर में सीमित लोगों के रहने की वहाँ पर सुवदा है वो होगी